सत श्री अकाल, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए एक हेल्दी वाले लड्डू की रेसिपी लाई हूँ दोस्तों, जो खाने में इतने लजीज हैं, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएँगे। आप एक इसे खा लेंगे ना तो पूरे दिन एनर्जी बनी रहेगी और आप इसे बड़े आराम से बना सकते हैं और स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के करीब डेट्स ले ली हैं। ये जो डेट्स हैं डीसी डेट मिलती है मार्केट में बहुत आसानी से आपको। उनको क्या करना है, आपको मिक्सर जार में डालकर इसका हल्का सा पेस्ट बना लेना है। एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, आप चाहें तो इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके भी डाल सकते हैं, बट इसकी पेस्ट बनाते वक्त आपको पानी या दूध किसी का भी इस्तेमाल नहीं करना है। ये देखिए बढ़िया से पिसकर तैयार हो गए डेट्स। फिलहाल हम इन्हें साइड में रख लेते हैं। अब यहाँ पे मैंने ले लिए हैं सौ ग्राम मखाने। तो दोस्तों मखाने आप देखिए, जब हम इनको कच्चे यूज़ करते हैं ना तो थोड़े से ये क्रंची नहीं होते हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, इन मखानों में क्रंच लाना होगा। तो मैंने यहाँ पर एक खाली कढ़ाई ले ली है, उसमें हम अपने मखाने ऐड कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक इस तरह से रोस्ट कर लेंगे, यानी कि हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है। एक और बात का ध्यान दीजिएगा, मखानों का जो कलर है वो चेंज ना हो, बस इनमें एक क्रिस्प आ जाए, इतना हम इसे रोस्ट करेंगे। और ये देखिए अच्छी तरह से इनमें क्रिस्प आ चुका है। तो अब हम किसी भी बड़े से थाल या परात में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब उसी कढ़ाई में मैंने यहाँ पर एक कटोरी काजू और एक कटोरी बादाम ले लिए हैं। दोस्तों यहाँ पर हमें इन्हें भी ड्राई रोस्ट करना है, चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए इन्हें भी बढ़िया सा हम क्रिस्पी करेंगे। इस पे भी हमें ये ध्यान देना है कि इनका कलर चेंज ना हो। अब दोस्तों पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, मुझे लग रहा है कि कलर चेंज होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इन काजू और बादाम को भी मखाने के साथ मैंने ऐड कर लिया है। अब इसको रख दीजिए पंखे के नीचे और इसे बहुत बढ़िया से ठंडा करना है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने इसे पंखे के नीचे रख दिया है और जब तक हमारे मखाने, काजू, बादाम ठंडे होकर क्रिस्पी होते हैं तब तक चलिए हम यहाँ पर एक चाशनी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है दो कप पानी और डेढ़ कप मिश्री का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, डेढ़ कप चीनी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे तब तक मिलाएंगे जब तक हमारी ये जो मिश्री है ये मेल्ट ना हो जाए। और आप देखिए धीरे धीरे ये मेल्ट हो रही है और जो हमारी चाशनी है वो गाढ़ी हो रही है। यहाँ पर हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी हो, बस थिक हो थोड़ी सी, उतनी ही होनी चाहिए, हद से ज़्यादा भी गाढ़ी ना हो, इस बात का ध्यान दीजिएगा। तो बस अब यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे ढक्कन लगाकर साइड में रखा है ताकि ये थोड़ी सी गर्म रहे जब हम इसको बाद में इस्तेमाल करें।
अब ये देखिए दोस्तों 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, हमारे मखाने बढ़िया से ठंडे होकर बहुत अच्छे क्रिस्पी हो गए हैं। आप इन्हें हाथों से चेक करेंगे तो आपको पता लगेगा, आप खाकर भी टेस्ट कर सकते हैं कि ये बढ़िया से क्रंची हुए हैं। काजू बादाम भी बहुत अच्छी तरह से ठंडे हो जाएँगे। उसके बाद ही हम इसे क्या करेंगे, हम इसे डालेंगे एक मिक्सर जार में और हमें बनाना है इसका पाउडर। तो मिश्रण काफ़ी सारा है, हम इसे पार्ट्स में डालेंगे, दो तीन हिस्सों में डिवाइड करके हम इसे पीस कर रेडी करेंगे और बढ़िया सा हमें यहाँ पर इसका पाउडर बनाकर रेडी कर लेना है। दोस्तों आज जो लड्डू मैं आपके लिए लाई हूँ ना, वो बहुत ज़्यादा हेल्दी है। लाइक डेली हम लोग मखाने के कंज्यूम करें या फिर दूध में मिलाकर पिएं, ये ज़रूरी नहीं है, कई बार हम भूल भी जाते हैं। तो इसलिए आप ये मखाने के लड्डू एक बार बनाकर रखिए, महीनों चलेंगे, ख़राब नहीं होंगे। साथ ही इतने टेस्टी होता है ना कि आप सभी को बहुत पसंद आएँगे। लाइक बच्चों को भी पता नहीं चलेगा कि आपने उन्हें मखाने के लड्डू बनाकर खिलाए हैं। तो फाइनली मैंने तीन बैचेस बनाई थी और उन तीनों को मैंने यहाँ पर पीस लिया है और आप देखिए कितना बढ़िया से इसका पाउडर बन चुका है। बिल्कुल पाउडर नहीं हुआ है, थोड़ा सा दरदरा है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लड्डू में बढ़िया क्रंच आता है उसका। अब फाइनल रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो उसी कढ़ाई में हमने डाल दिया चार बड़े चम्मच देसी घी और जो मिश्रण हमने बनाकर रेडी किया था अभी, वो सारा अब हम इस कढ़ाई में डाल देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, इस बात का ध्यान दीजिएगा। और इसके साथ ही हम दोस्तों इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच इलायची का पाउडर। इससे क्या होता है, फ्लेवर और खुशबू बहुत दोनों अच्छे ही आते हैं। और उसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है दो कप डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि सूखे नारियल का बुरादा। मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है और इनसे ना जो लड्डुओं का स्वाद है ना वो बहुत बढ़ जाता है। तो अब बस हमें कुछ नहीं करना, लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे चलाते हुए हम सात से आठ मिनट तक भुनेंगे। हमें यहाँ पर इसका कलर चेंज नहीं करना, इस बात का ध्यान दीजिएगा। आप जब इसे भुनना शुरू करेंगे ना तो पाँच छः मिनट के अंदर ही ना आपको भीनी भीनी सी खुशबू आने लग जाएगी डेसिकेटेड कोकोनट की, और थोड़ी देर के बाद उसका कलर भी चेंज होना शुरू हो जाता है। तो बस जब आपको लगे ना कि बढ़िया सी खुशबू आ रही है, फिर वहाँ पे आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और यहाँ पर ना इसको लगातार चलाते रहिएगा। अगर हम छोड़ देंगे ना तो नीचे वाला सरफेस जल जाएगा, क्योंकि सारी चीज़ें ना पाउडर में है, इसलिए आप इसे कंटिन्यू चलाते रहें। और जब आपको लगे कि ये बहुत बढ़िया से भुन गया है, तब फिर हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे बड़े से थाल या परात में। ठीक है, अब हमने जो डेट सबसे पहले पीस कर तैयार की थी वो हम इसमें डाल देंगे। उसके साथ ही जो हमने चाशनी बनाकर रेडी की है, अब हम वो भी इसमें ऐड कर देंगे। तो पहले मैंने थोड़ी सी चाशनी इसमें डाली है, चाशनी इस स्टेज पर थोड़ी गर्म हो, इस बात का ध्यान दीजिएगा और इसे अच्छी तरह से चम्मच से हम मिक्स कर देंगे। वैसे दोस्तों, आप यहाँ पर चाशनी की क्वांटिटी को कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। अगर आप कम मीठा पसंद करते हैं तो उसकी क्वांटिटी कम कर दीजिए। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद है तो थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है पूरी तरह से। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर रही हूँ और थोड़ी सी जो बची हुई चाशनी थी वो भी स्टेज पर मैंने इसमें ऐड कर दी और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से अब हम हाथों से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हम वो सारा पोर्शन ऐड करेंगे जो हमें ड्राई लग रहा है। आप देखिए, क्योंकि मैंने सेंटर में चाशनी डाली थी तो उसका कलर चेंज लग रहा है और जो कॉर्नर्स हैं वो थोड़े से ड्राई लग रहे हैं। तो इस स्टेज पर हम ध्यान देंगे कि सारे मिश्रण को हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से हाथों को प्रेस करते हुए हम इसे मिक्स करेंगे और बहुत ही जल्दी आप देखेंगे ये बढ़िया से बंद कर रेडी होने लग जाएगा। तो फिर अब हम क्या करते हैं, इसके लड्डू बनाना शुरू करते हैं। सारा मिश्रण बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा मिश्रण लेंगे। आप अपनी पसंद से छोटे बड़े जैसे भी लड्डू चाहें वैसे बना सकते हैं। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ के लड्डू बना रही हूँ। इस तरह से हाथों में इस मिश्रण को बांधेंगे, दोनों हाथों की हेल्प से प्यारे से लड्डू बना देंगे। वैसे ये तो सबको आते हैं, ईजी सी बात है। इस तरह से सारे लड्डू बनाकर हम रेडी कर लेंगे। उसके बाद आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कीजिए, महीनों ये लड्डू ख़राब नहीं होंगे। साथ ही दोस्तों ये इतने अच्छे बनते हैं ना, इसमें क्रिस्प भी होता है, मॉइस्ट भी होते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं दोस्तों। इसमें हमने सारी हेल्दी हेल्दी चीज़ों का इस्तेमाल किया है, उसके साथ ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। तो आप इसे खाइए, आपको गर्मी में मज़ा आ जाएगा। यहाँ पर मैंने सारे लड्डू बनाकर रेडी कर लिए हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार पक्का ट्राई करना और मुझे नीचे कमेंट्स में लिखकर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब आपके साथ मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।